रेखीय संवेग संरक्षण का नियम, law of conservation of linear momentum. क्या है रेखीय संवेग संरक्षण का नियम? निश्चित रूप से इसमें संवेग संरक्षित रहता होगा, संवेग बदलता नहीं रहता होगा, परंतु उसकी कोई शर्त अवश्य होगी। तो क्या शर्त है ये कि यदि किसी निकाय पर कोई बाह्य बल न लग रहा हो, अर्थात बाहरी बल न लग रहा हो, तो वो जो निकाय होता है उसका संपूर्ण रेखीय संवेग नियत रहता है। निकाय एक कण का हो सकता है, दो कण का हो सकता है, कई कणों का भी हो सकता है, लेकिन अगर उस निकाय पर कोई बाहरी बल नहीं लग रहा है तो उस निकाय का जो रेखीय संवेग होगा वो क्या रहेगा? नियत रहेगा। इसे ही हम रेखीय संवेग संरक्षण का नियम कहते हैं। चलिए मान लीजिए हम मान लेते हैं कि हमारे पास एक कण कोई निकाय है, मतलब एक कण वाला निकाय है। मतलब यह हुआ कि यदि किसी निकाय में कणों की संख्या अगर एक होती है तो उसे एक कण निकाय या सिंगल पार्टिकल सिस्टम कहते हैं। तो चूंकि एक ही कण है तो उस निकाय के उस कण का द्रव्यमान स्मॉल एम और उसका रेखीय वेग कितना मान लेते हैं, वी है। ठीक है, आप चूंकि वेग एक सदिश राशि है तो उसके ऊपर आप वेक्टर का निशान लगा दीजिएगा। तो क्या लिया आपने, एक कण निकाय है और निकाय के कण का द्रव्यमान स्मॉल एम और उसका रेखीय वेग कितना है, वेक्टर वी है या सदिश वी है। तो ऐसे में हमें पता है कि कण का रेखीय संवेग क्या होगा। रेखीय संवेग जो है वो होता है द्रव्यमान गुणा वेग, है ना। सामान्य तौर पर हम रेखीय संवेग को संवेग ही बोलते हैं, है ना। तो जहाँ पर भी आप कहें कि संवेग, तो संवेग होता है द्रव्यमान गुणा वेग। तो रेखीय संवेग होगा द्रव्यमान गुणा रेखीय वेग। तो द्रव्यमान कितना है, एम है, और रेखीय वेग कितना है, वेक्टर we है। तो रेखीय संवेग हो जाएगा vector P is equal to M V. P बराबर एम वी होता है। संवेग का जो सूत्र होता है वो पी बराबर एम वी होता है। तो आप अगर सदिश में लिखना चाहें तो पी के ऊपर वेक्टर लगा दीजिए, क्योंकि संवेग एक सदिश राशि है। तो vector P is equal to M vector V, P is equal to M V. Okay, अब वो कह रहे हैं कि यहाँ हमें एक बात और देखना होगी कि जो हमारा न्यूटन का दूसरा नियम है वो ये बोलते हैं, क्योंकि यहाँ हमें अब, अब बल की एंट्री चाहिए और यहाँ हमारे पास संवेग है लेकिन बल नहीं है, और बल और संवेग का जो संबंध है वो न्यूटन के दूसरे नियम में हमको बताया गया है। क्या बताया गया है? न्यूटन की गति के दूसरे नियम में बताया गया है कि यदि आप जो है निकाय में जो आ, कोई भी अगर निकाय है तो उसके संवेग में जो परिवर्तन की दर होती है वो बल के बराबर होती है। तो ऐसे में बल बराबर संवेग में परिवर्तन की दर, तो यहीं से आपको बल और संवेग का ये रिलेशन बन जाएगा और उसके बाद हम बल नहीं लग रहा हो वो चेक कर लेंगे तो अब क्या रेखीय संवेग नियत रहता है ये देख लेंगे।
तो इसलिए यहाँ पर ज़रूरत पड़ी न्यूटन की गति के दूसरे नियम की कि बल बराबर संवेग में परिवर्तन की दर। अब बल को हम किससे व्यक्त करते हैं? बल को हम व्यक्त करते हैं एफ से, तो ये हो जाएगा बल का एफ हो जाएगा। और यदि डेल्टा टी समय में संवेग में परिवर्तन कितना हो, डेल्टा पी हो, तो उसको हम लिख लेंगे संवेग में परिवर्तन की दर को, ठीक है ना। अब परिवर्तन की दर है तो वो तो समय के लिए, समय के सापेक्ष ही निकलेगी। तो हमने कहा यदि समय अंतराल डेल्टा टी में संवेग में परिवर्तन डेल्टा पी हो तो जो आपका बल है वेक्टर एफ वो delta P upon delta T के बराबर होगा। देखिए ये संवेग में परिवर्तन डेल्टा पी और ये उसकी दर निकालने के लिए आपने समयांतर का भाग लगाया, तो ये हो गया आपका बल बराबर संवेग में परिवर्तन की दर, ठीक है। अब अगर हम यहाँ कहते हैं कि यदि निकाय पर कोई बाह्य बल न लग रहा हो, है ना, इसको हम टेस्ट करने चाह रहे हैं, तो निकाय पर अगर कोई बाह्य बल नहीं लग रहा हो तो ऐसी स्थिति में एफ का मान क्या होगा, शून्य होगा। तो यदि निकाय पर कोई बाहरी बल न लग रहा हो तो vector F is equal to आपका हो गया शून्य, मतलब ये वाली राशि जो है बल वाली राशि आपकी जीरो हो गई, मतलब इसके प्लेस पर आप शून्य रख सकते हैं। तो ये इसका परि, इस बल का जो परिमाण है वो शून्य हो गया। तो ऐसे में जो है ये delta P upon delta T की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी, और zero is equal to vector delta P upon delta T, और डेल्टा टी का गुणा में ज़ीरो में करेंगे तो वो भी ज़ीरो हो जाएगा, मतलब डेल्टा पी की वैल्यू जो है वो शून्य के बराबर हो जाएगी। अगर डेल्टा पी की वैल्यू शून्य के बराबर हुई, इसका अभिप्राय ये हुआ कि संवेग में परिवर्तन शून्य है, और अगर संवेग में परिवर्तन शून्य है तो संवेग क्या है, नियत है। तो इस तरीके से हमने प्रूव कर लिया कि यदि निकाय पर कोई बाहरी बल न लग रहा हो तो उस निकाय का रेखीय संवेग नियत रहता है, और ऐसा हमने एक कण के निकाय के लिए प्रूव कर लिया। धन्यवाद।